नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लास से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आने ही वाले दिनों में यानी कि जल्द ही आप सभी के एग्ज़ाम भी होने वाले हैं। तो अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे नहीं, अच्छे से समझेंगे नहीं, तो आपको एग्ज़ाम में सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए मैं बोलूँगा कि जो भी स्टूडेंट हैं B A B S C B com वाले या फिर कह सकते हैं कॉलेज यूनिवर्सिटी वाले, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखा करें और क्वेश्चन को समझा करें, अपने स्टडी वो कंटिन्यू रखें, ठीक है, स्टॉप मत रखिएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं most important BA sociology यानी कि समाजशास्त्र क्वेश्चन के बारे में। पूरा का पूरा मैं आप लोगों को मॉडल क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। यानी कि इसमें जो क्वेश्चन होंगे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। अगर आपको वीडियो को पूरा देखना है तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन जरूर देखेंगे, क्योंकि इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल हैं, ये ध्यान में रखिएगा जरूर, ठीक है। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी, काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ये मैं कह सकता हूँ, ठीक है। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और, और पहला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे, ठीक है। और भी छात्र जो भी अलग-अलग यूनिवर्सिटी से सभी के लिए इंपॉर्टेंट, आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के हिसाब से इस बार जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो सब्जेक्टिव यानी लिखित एग्जाम होने वाले हैं, चाहे बी ए फर्स्ट ईयर हो, चाहे सेकेंड ईयर हो, चाहे थर्ड ईयर हो। तो तीनों ईयर के छात्र इस वीडियो को जरूर देखें, ध्यान से समझें, ठीक है। पहला क्वेश्चन है इसमें कि समाज की परिभाषा दीजिए, यानी कि समाजशास्त्र का पहला क्वेश्चन है, समाजशास्त्र मॉडल पेपर का जो सब्जेक्ट है, ठीक है, उसका जो पहला क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में रखा वो समाज की परिभाषा। जिस छात्र को, जिस भी स्टूडेंट को समाज की परिभाषा नहीं याद है तो वो इस वीडियो से आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा और आप लोग को हो सकता है एग्जाम में ये रिपीट हो जाए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। लिखा है कि समाज की परिभाषा दीजिए और इसमें समाज की परिभाषा अलग-अलग वैज्ञानिक, अलग-अलग विद्वानों द्वारा दिए गए हैं, जो कि मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा दोस्तों। जो पहला समाज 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 का जो परिभाषा दी है उन्होंने दी है एम गिन्सबर्ग ने। <coughs> सॉरी दोस्तों, लिखा है कि ए, समाज को परिभाषित करते हुए एम गिन्सबर्ग ने कहा है या फिर लिखा है, समाज व्यक्तियों का संकलन है जो अनेक संबंधों और व्यवहार की विधियों द्वारा संगठित है तथा उन व्यक्तियों से भिन्न है जो इस प्रकार के संबंधों द्वारा बंधे नहीं है। आप लोग को सिंपल सा आंसर समझना इस तरह है कि समाज की परिभाषा जो दे रहे हैं, ठीक है, गिन्सबर्ग, ये कह रहे हैं कि समाज व्यक्तियों का संकलन है, यानी कि जो समाज है वो व्यक्तियों का पूरे, यानी कि a collection of people is called समाज या सोशल, ठीक है, ऐसा आप सब कह सकते हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जहाँ पर बहुत सारे व्यक्ति हों, ठीक है, यानी कि एक कस्बा हो या फिर ग्राम हो, ठीक है, गांव हो, वहाँ पर बहुत सारे व्यक्ति हों और एक दूसरे में काफ़ी उनका परिचय हो या फिर ना भी हो तो उससे नहीं मतलब है, लेकिन एक समूह हो, ठीक है, उसे ही हम लोग कहेंगे समाज, ये समाज है, ठीक है। और इसमें लिखा है, मैं अपनी भाषा से बता रहा हूँ फिलहाल, लिखा है कि यहाँ पर जो पॉइंट वाइज लिखा है लिखा है कि जो अनेक संबंधों और व्यवहार की विधियों द्वारा संगठित है, यानी कि समाज में किसी का संबंध किससे है, भाईचारा है किसी से, भाई बहन या फिर दादा या फिर पड़ोस वाले या फिर रिलेशन वाले, ठीक है, उनके संबंध और व्यवहार, ठीक है, दोस्त यारों, उनकी विधियों द्वारा संगठित है, यानी कि उनकी जो विधि है, उनसे जो रिलेशन है वो संगठित है, ठीक है, उनके द्वारा विधियों द्वारा संगठित है, एक दूसरे को जानते पहचानते हैं या फिर नहीं भी पहचानते तब भी एक समाज कहलाता है। ये मत सोचिएगा कि नहीं जानते हैं तो समाज नहीं कहलाएगा, ठीक है। और लिखा है कि तथा इन व्यक्तियों से भिन्न है, ठीक है, तथा उन व्यक्तियों से भिन्न है जो इस प्रकार के संबंधों द्वारा बंधे नहीं हैं, ये उनसे भिन्न है यानी कि अलग है जो इस संबंधों से बंधे नहीं है। सिंपल सा आंसर इसका हो जाएगा, समाज व्यक्तियों का संकलन है जो अनेक संबंधों और व्यवहार की विधियों द्वारा संगठित है तथा उन व्यक्तियों से भिन्न है जो इस प्रकार के संबंधों से बंधे नहीं है। यहीं पर दूसरे विद्वान द्वारा बताया गया है, यानी कि ई बी, ठीक है, राइटर ने लिखा है कि समाज एक, ठीक है, अमूर्त धारणा है जो एक समूह के सदस्यों के बीच पाए जाने वाले पारस्परिक संबंधों की संपूर्णता का बोध कराती है। इन्होंने एक ही लाइन में कह दिया, यानी कि कह दिया, इन्होंने कहा है, ई बी राइटर ने लिखा है कि समाज वो है, समाज एक मूर्ता, ठीक है, ठीक है, अमूर्ता, अमूर्ता धारणा है, ये ध्यान में रखिएगा कि अमूर्ता धारणा है, ये इन्होंने कहा है ई बी राइटर ने, जो एक समूह के सदस्यों के बीच पाए जाने वाले पारस्परिक संबंधों की संपूर्णता का बोध कराती है। समूह के सदस्यों के, यानी कि एक पूरा समूह है ये जहाँ पर कई सारे व्यक्ति रहते हैं, उनमें पाए जाने वाले पारस्परिक, यानी कि पारस्परिक यानी कि किसी से संबंध है, वही मैंने जो आपको ऊपर बताया, यानी कि दोनों द्वारा, जो दोनों विद्वानों द्वारा समाज का अर्थ या परिभाषा बताई गई है वो सिमिलैरिटी है, लेकिन थोड़े थोड़े चीज़ें अलग अलग हैं, उनके अनुसार ये था, इनके अनुसार ये है। तो आप लोग को जो बेटर लगे या फिर आपके एग्जाम में जिनका भी समाज, समाज के बारे में परिभाषा पूछी जाए कि इनके अनुसार परिभाषा क्या होगी, तो आप, आप लोगों को वही लिख देना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये विशुद्ध और सीमावर्ती समुदाय के कुछ उदाहरण दीजिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना भूल गया, ये सारे क्वेश्चन जो है सोशोलॉजी के हैं और ये सारे क्वेश्चन अति लघुत्तरीय बेस के हैं, तो आप लोगों को ध्यान में रखना है कि इस बार जो पैटर्न होने वाला है वो कई कई यूनिवर्सिटी में कुछ क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ यानी बहुविकल्पीय आएंगे, दो चार पाँच हो सकता है कई यूनिवर्सिटी में ना भी आए, लेकिन अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय, इन तीन आप लोगों को पैटर्न देखने को जरूर मिलेगा, इन तीन बेस के क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विशुद्ध और सीमावर्ती समुदाय का कुछ उदाहरण दीजिए। जो विशुद्ध और सीमावर्ती समुदाय है उसके क्या एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। समुदाय को दो श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। नंबर एक है विशुद्ध समुदाय और नंबर दो है सीमावर्ती समुदाय। विशुद्ध समुदाय में आ जाता है जनजात, ग्राम, नगर, आदिम, झुंड आदि। ओके, और जो सीमावर्ती है उसमें परिवार, पड़ोस, ठीक है, बंदी गृह, राज्य इत्यादि आते हैं। यानी कि जो विशुद्ध है उसमें जन, जात, ग्राम, नगर, आदिम, झुंड आते हैं, और जो सीमा है, सीमावर्ती समुदाय है उसमें परिवार, पड़ोस, बंदीगृह, राज्य, ये ध्यान में जरूर रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि क्या गांव एक समुदाय है? तो इसके बारे में, क्या एक समुदाय, इसके बारे में आप लोगों को थोड़ा संक्षिप्त में लिख देना है, जिससे आप लोगों को पता चले कि गांव एक समुदाय है तो उसका अर्थ क्या होगा। लिखा है कि किसी भी समूह को समुदाय मानने के लिए जानना, ठीक है, जानना आवश्यक होता है। किसी भी समूह को समुदाय मानने के लिए यह जानना आवश्यक होता है कि वह उस समूह की विशेषताएं तथा आवश्यक तत्व क्या हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही बात कह रहे हैं कि समूह की विशेषताएं और उसका तत्व जानना जरूरी होता है क्या है। यदि उस समूह की विशेषताएं समुदाय की विशेषताओं के समान ही हैं तो वह समूह समुदाय कहा जाता है। अगर उसकी विशेषताएं समूह, ठीक है, उसकी विशेषताएं, समूह की विशेषताएं समुदाय की विशेषताओं के समान होती हैं, तब, ठीक है, वो समूह समुदाय कहा जाता है। चूँकि गांव का एक भी निश्चित भूभाग होता है, एक विशिष्ट नाम, मानव, ठीक है, मानवों का समूह, हम की भावना, स्वतः जन्म, सामान्य जीवन, आत्मनिर्भरता, ठीक है, स्वास्थायित्व होता है। इसलिए गांव एक विशुद्ध समुदाय है। गांव में समुदाय की सभी विशेषताएं और आवश्यक तत्व निहित होते हैं। ये ध्यान में रखिएगा। आप लोगों को इसी तरह गांव के बारे में कुछ आप लोग ऑफिशियल लैंग्वेज में लिख देंगे, उसके आगे आप लोग बना के भी लिख देंगे तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, ये ध्यान में रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाज की विशेषताएं आप लोगों को बतानी है। समाज की विशेषताओं का मतलब ये हुआ समाज में विशेष क्या है, ठीक है। जैसे कि आपको कह दिया जाए, आप मैं आप एक छात्र का मैं किसी का भी नाम ले लेता हूँ इंडिविजुअल, हालांकि मैं किसी का नाम जानता नहीं हूँ, जैसे मैं कहता हूँ कि शिवम, शिवम की विशेषताएं क्या हैं, यानी कि सुमेश शिवम जो छात्र है उसके अंदर क्या मुख्य गुण है या फिर उसके अंदर क्या ऐसी विशेषता है जो उसके ना उस, उसको जाना जाता है उस नाम से, उसमें क्या विशेषताएं हैं, ठीक है। तो उसी तरह समाज की क्या विशेषताएं हैं वो आप लोगों को लिखना है, इसमें विशेष क्या है। तो समाज में जो विशेष है उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा समाज के निम्नलिखित विशेषताएं बहुत सारी हैं, जिसमें से एक नंबर है समाज सामाजिक संबंधों का जाल है। जो समाज है, ठीक है, वो सामाजिक संबंधों का जाल है, यानी कि जो समाज में बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक है, वो एक समाज संबंध, उनसे एक दूसरे का संबंध है, दादा जो भी कह सकते हैं, दादा चाचा नानी जो भी है रिलेशन, या फिर आप लोग कहते हैं ना भी रिलेशन, पड़ोस वाले भी, उनका एक जाल है, यानी कि पूरा का पूरा आप लोग कह सकते हैं कि एक पूरा एरिया है जिसमें वो समाज कहलाता है। जैसे ये कि एक थोड़ा सा एरिया ले लीजिए जहाँ पर चालीस पचास लोग रहते हैं, उसका एक जाल है, ठीक है, चारों तरफ, और उसमें जो लोग रहते हैं उसी को कहेंगे आप लोग सामाजिक, ठीक है, समाज सामाजिक संबंधों का जाल। ओके, नेक्स्ट इसी में आ जाएगा कि संबंधों की अनुभूति से ही समाज का जन्म होता है। संबंधों की अनुभूति से, यानी कि जो भी संबंध है, जो रिलेशंस है आपके पिता के बीच, माता के बीच, भाई के बीच, पड़ोस के बीच, ठीक है, उसी की अनुभूति, ठीक है, से ही समाज का जन्म होता है। यानी कि उनसे आप लोग क्या अनुभूति ले रहे हैं, उनसे क्या आप लोग उनको क्या कह के पुकारते हैं, या फिर किससे किस वजह से उनको जानते हैं, ठीक है, वहीं से समाज का जन्म होता है। उसकी अनुभूति से, उसके बारे में जानने से, संबंध से, एक दूसरे के जो जानना है कि हम इनको जानते हैं, वहीं से समाज का जन्म होता है, स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। नेक्स्ट है इसी में कि विशेषता जो है वो लिखा है कि प्रत्येक समाज में समानता अवश्य, ठीक है, पाई जाती है। तो आप सभी को सिंपल सा मालूम है कि समाज में समानता यानी कि सब समान, कहीं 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 की बात मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन समाज में समानता जो है वो ज़रूर पाई जाती है, अवश्य पाई जाती है, ठीक है। समान का मतलब एक जैसा भेदभाव, याद रखिएगा। इसी में नेक्स्ट है, समाज में सहयोग और संघर्ष दोनों ही पाया जाता है। समाज में अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो उसमें सहयोग भी दिया जाता है, अगर किसी को भी दिक्कत है उसमें संघर्ष भी किए जाते हैं, ठीक है। और लिखा है इसकी जो विशेषताएं मेन मेन है। और लेख नेक्स्ट है कि प्रत्येक समाज की अपनी संस्कृत होती है, यानी बहुत सारे समाज में होते हैं, कहीं पर समाज का मतलब ये हुआ कहीं पर उर्दू चलती है लैंग्वेज, कहीं फारसी चलती है, कहीं हिंदी चलती है, कहीं इंग्लिश होती है, ठीक है। तो ऐसी जो प्रत्येक समाज की जो संस्कृति होती है, बोल चाल होती है, वो रख रखाव या उठना बैठना, सभी समाज जो होते हैं, बहुत सारे समाज का मतलब ये हो, समाज तो एक ही होता है, लेकिन उसके पार्ट्स होते हैं, कहीं पर कैसे नियम कानून चलते हैं, कहीं पर कैसे चलते हैं, तो उसकी अपनी अपनी संस्कृति होती है। वही मतलब इसका हुआ कि अलग अलग भाषा, अलग अलग भेदभाव, ठीक है, वही हुआ संस्कृत। और लिखा है कि प्रत्येक समाज, ठीक है, प्रत्येक समाज संगठन एवं विघटन का संकुल होता है। प्रत्येक समाज संगठन एवं विघटन का एक संकुल होता है, माने संकुल एक जैसे होते हैं, ठीक है। संगठन, जैसे कि संगठन कहना था कि पचास लोग आप लोग संगठन कर लीजिए तो इस काम को करेंगे, ठीक है, तो आप लोग ये कर पाएंगे, तो वही हो जाएगा संगठन। और इसी में अगला है जो विशेषता, वो लिखा है कि समाज एक सार्वभौमिक अवधारणा है। समाज एक सार्वभौमिक अवधारणा भी है। ओके, तो ये मुख्य विशेषताएं हैं जो समाज की हैं। मेरे हिसाब से मैंने कोशिश की अपने भाषा में बताने की, आप लोगों को I hope समझ में आ गया होगा। अगर आप मेरी भाषा में भी लिखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ नंबर तो मिलेंगे ही, अगर इसके बेस पे लिख देंगे तो आप लोगों को पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे। ये एक प्रोफेशनल लैंग्वेज में लिखे गए हैं समाज की विशेषताएं, ठीक है। अगला है कि समाज समुदाय को परिभाषित कीजिए। तो समुदाय को परिभाषित करने के लिए बहुत सारे विद्वान, बहुत सारे वैज्ञानिक हैं जिनके अलग-अलग मतभेद हैं, इन्होंने अलग-अलग अपने भाषाओं में बताया है। तो पहले जो हैं वो है किम्बल यंग के अनुसार जो है समुदाय की परिभाषा है कि समुदाय एक ऐसा समूह है जो एक ही सांस, ठीक है, सांस्कृतिक सांस्कृतिक के अधीन एक स्थान अथवा क्षेत्र में रहता है और अपनी प्रमुख क्रियाओं के लिए सामान्य भौगोलिक केंद्र से प्रभावित होता है। वहीं पर गिन्सबर्ग ने समुदाय की परिभाषा को इस तरह परिभाषित किया है। इन्होंने कहा कि समुदाय एक निश्चित भूभाग पर रहने वाली या सॉरी समुदाय एक निश्चित भूभाग पर रहने वाली वह समस्त जनसंख्या है जो सामान्य नियमों की व्यवस्था द्वारा जीवन की अंत क्रिया, ठीक है, अंतः क्रिया को प्रभावित कर साथ साथ रहती है, ठीक है। तो ये दो अलग अलग विद्वान हैं, इनके द्वारा, इनके मत के अनुसार अलग अलग इसकी परिभाषा है। तो जो भी आपके एग्जाम में आए कि इनके अनुसार समुदाय की परिभाषा दीजिए तो आप उनके अनुसार देंगे, ये याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाज और समुदाय में क्या अंतर है, ठीक है। तो इस वीडियो का आंसर करने से पहले, यानी इस क्वेश्चन का आंसर करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये वीडियो अगर आप दो तीन बार या क्वेश्चन को नोट डाउन करके दो से तीन चार बार आप लोग देखेंगे, समझेंगे क्वेश्चन को, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको पूरी तरह समझ में आएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि एक ही बार में समझ में आ जाए पूरा वीडियो को देखने के बाद, तो वो नहीं हो सकता, ये मैं लिख के दे रहा हूँ, ये हो नहीं हो सकता। अगर आप कई बार प्रयास करेंगे, उस चीज़ को समझेंगे, तभी आप लोग सफल हो पाएंगे, यानी कि उस क्वेश्चन का आंसर समझ पाएंगे, एक ही बार में नहीं हो पाएंगे, ये ध्यान में रखिएगा। समाज और समुदाय में क्या अंतर है आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है कि समाज का कर्म, ठीक है, समाज का कर्म स्थल विशाल है या व्यापक धरातल पर काम करता है, जबकि समुदाय का कर्म स्थल सीमित है या सीमित क्षेत्र में काम करता है। यानी कि समाज का जो कर्म स्थल है वो विशाल है, जबकि समुदाय का कर्म स्थल सीमित होता है, ठीक है। और इसमें लिखा है कि यह व्यापक, यानी कि समाज का जो समाज है, ठीक है, उसका जो व्यापक धरातल पर काम करता है, यानी कि जो समाज है वो व्यापक धरातल पर धरातल पर काम करता है, जबकि जो समुदाय है या ये सीमित क्षेत्र में ही काम करता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन पे अंतर आ जाए तो आप लोगों को कैसे लिखना है। और नेक्स्ट अंतर है इसमें कि समाज औपचारिक संबंधों पर आधारित होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, समाज औपचारिक संबंधों पर आधारित होता है, जबकि समुदाय के संबंध, ठीक है, जबकि समुदाय के संबंध अनौपचारिक होते हैं। समाज के औपचारिक होते हैं और समुदाय के अनौपचारिक होते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। ओके, नेक्स्ट इसी में लिखा है कि समाज में व्यक्ति अपने उद्देश्यों की पूर्ति करता है, जबकि समुदाय में व्यक्तियों के उद्देश्य सीमित होते हैं। समाज में जो व्यक्ति है, समाज की बात हो रही, समाज में व्यक्ति अपने उद्देश्यों की पूर्ति करती है, जबकि समुदाय में व्यक्तियों के उद्देश्य सीमित होते हैं। उसमें उद्देश्यों को पूर्ति करते हैं और समुदाय में सिर्फ सीमित उद्देश्य होते हैं।
नेक्स्ट है कि समाज का कोई नाम नहीं होता, इसे भौगोलिक विश्लेषण के द्वारा जाना जाता है, जैसे भारतीय समाज, यूरोपीय समाज आदि। जबकि समुदाय एक विशिष्ट नाम होता है, यह नाम समुदाय के लिए अपनापन व सहयोग बढ़ाता है। ये रखिएगा, समाज का कोई नाम नहीं होता, ये एक भौगोलिक विश्लेषण है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के भारतीय समाज, यूरोपीय समाज इत्यादि। जबकि ये ध्यान में रखिएगा कि जबकि जो समुदाय है वो विशिष्ट, एक विशिष्ट नाम होता है, यह नाम समुदाय के लिए अपनापन या अपनापन व सहयोग बढ़ाता है, अपनापन व सहयोग मदद करने के लिए बढ़ाता है। अगला इसी में है कि समाज में विभिन्न संस्कृति के लोग रहते हैं, अतः समाज विभिन्न संस्कृतियों का संगम स्थल है। जो समाज इसमें विभिन्न संस्कृति के बहुत बोलचाल, भाषा, उठ उठाव के बहुत सारे लोग रहते हैं और विभिन्न संस्कृतियाँ भी हैं अलग अलग। जबकि समुदाय की अपनी एक खास संस्कृति होती है जिसे विशिष्ट संस्कृति कहा जाता है। समुदाय की अपनी एक, एक खास संस्कृति होती है, ठीक है, संस्कृति, जिसे विशेष संस्कृति के नाम से जाना जाता है या फिर कहा जाता है। ध्यान में रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि समुदाय और, ठीक है, समिति में अंतर बताइए, या समुदाय और समिति में क्या अंतर होते हैं या फिर क्या अंतर है बतलाइए। तो आप लोगों को आंसर में लिख देना है। पहला है कि निम्नलिखित अंतर है। पहला पॉइंट इसमें है कि समुदाय एक साध्य है क्योंकि वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं करता है। ध्यान में रखिएगा, समुदाय एक साध्य है क्योंकि वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं करता है, जबकि समिति एक साधन है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। यानी कि जो समुदाय एक साथ, समुदाय जो है वो अपनी आवश्यकता जो है, उसकी जो ज़रूरतमंद है वो पूर्ति स्वयं ही कर लेता है। यानी कि समुदाय जो है वो अपनी आवश्यकता की पूर्ति स्वयं करता है, जबकि, ठीक है, जबकि जो समिति है एक साधन है, इसके माध्यम से व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। ये ध्यान में रखिएगा, आवश्यकता, व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं को पूर्ण करता है। जैसे कि हम हैं तो हम आ, जो अपनी आवश्यकताएं, जो हमारी ज़रूरी चीज़ें हैं वो हम समी, ठीक है, समिति के माध्यम से करेंगे। और जो एक समुदाय है वो खुद ही अपनी पूर्ति कर लेता है, उसको किसी की ज़रूरत नहीं है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, लिखा है कि समुदाय अस्थायी प्रकृति के होते हैं जबकि समिति अस्थायी प्रकृति के होते हैं। समुदाय की स्थापना किसी विशेष उद्देश्य को ध्यान में रखकर नहीं की जाती है, जबकि समिति की स्थापना एक निश्चित एक निश्चित उद्देश्य को ध्यान में रखकर की जाती है और उद्देश्य की पूर्ति होने पर यह समिति, ठीक है, यह समिति समाप्त भी हो जाती है, ठीक है, ये रहे अंतर। नेक्स्ट इसी में और है अंतर, लिखा है कि समुदाय का स्वतः विकास होता है जबकि समिति की स्थापना जानबूझकर या सोच विचार कर की जाती है। जो समुदाय होता है वो सुधा स्वतः विकास उसका होता है, ठीक है, यानी कि जो समुदाय है वो अपने आप कह सकते हैं कि ऑटोमेटिक है, ऑटोमेटिक उसका विकास होता है, डेवलपमेंट होता है। जबकि जो समिति है उसकी स्थापना करनी पड़ती है, ठीक है, यानी कि जैसे कि आप सब कह सकते हैं कि ए एग्जाम्पल के लिए हम आपको बता रहे हैं, क्या बता दें आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए कि समुदाय स्वतः विकास विकास होता है। जैसे कि मान लीजिए कि एग्जाम्पल में क्या मैं आपको बता दूँ, स्वतः विकास होता समुदाय का स्वतः विकास होता है। अभी एग्जाम्पल मेरे को ध्यान नहीं आ रहा है, एग्जैक्टली मैं आपको बताऊंगा कि क्या होगा। फिलहाल आगे हम इसमें नेक्स्ट जो अंतर है वो हम पढ़ेंगे। लिखा है कि समुदाय एक, ठीक है, समुदाय का सदस्य व्यक्ति अपने जन्म के साथ ही बन जाता है। समुदाय का जो सदस्य है व्यक्ति अपने जन्म के साथ ही बन जाता है, जबकि समिति की सदस्यता ऐच्छिक होती है। तो यहीं पर आप लोग एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर समझ सकते हैं। तीसरा वाला मैं आपको समझाना जो चाह रहा था, समुदाय का विकास स्वयं होता है, यानी कि जो जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए, जैसे कि कोई एक समाज में लोग रहते हैं, ठीक है, तो जैसे कि यही इंसान है, ठीक, कोई इंसान है, तो इंसान जो है वो स्वयं बढ़ता है, ठीक है, वो उसका स्वतः ही विकास होता है, यानी कि उस जब से उसके जन्म हो जाता है उसके बाद उसका स्वतः विकास होने लगता है, स्टेप बाय एक साल का होता है, दो साल का होता है, तीन साल का होता है, चार साल का होता है, उसके बाद वो उसकी एज बढ़ती जाती है। लेकिन जबकि जो समिति में स्थापना की जाती है, यानी कि जैसे कि किसी की मूर्ति रखना या फिर कोई भी सामान रखना, ठीक है, तो उसकी हम जैसे मूर्ति की ले लीजिए, मूर्ति होती है तो मूर्ति की हम स्थापना स्वयं करेंगे या फिर उसको सोच विचारेंगे, उसके बाद उसकी स्थापना करेंगे, तो यही हो गया समिति और समुदाय ये हो गया आपका, जो मैंने भी एग्जाम्पल दिया कि एज उम्र बढ़ती जाती है। तो ये मेरे अकॉर्डिंग परिभाषा रही, सिंपल से ये आपको समझ में भी आ गई होगी। अगला है कि संस्था के लक्षण बतलाइए। तो संस्था के लक्षण क्या-क्या हो सकते हैं? तो संस्था के निम्नलिखित लक्षण हैं। पहला जो लक्षण है वो है सांस्कृतिक, ठीक है, सांस्कृतिक व्यवस्था की इकाई। दूसरे है अधिक अस्थायित्व, और तीसरा है सुस्पष्ट एवं अथवा अनेक उद्देश्य, और चौथा है सांस्कृतिक उपकरण, पांचवा है प्रतीक, और छः नंबर है परंपरा। तो ये रहे संस्था के मेन लक्षण, मुख्य लक्षण। तो आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, इसे पढ़ लीजिएगा। सांस्कृतिक व्यवस्था की इकाई, अधिक अस्थायित्व, सुस्पष्ट एवं अथवा, अथवा अनेक उद्देश्य, ठीक है, सांस्कृतिक उपकरण, प्रतीक, परंपरा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संस्था के कार्य बताइए। तो संस्था के कौन-कौन से कार्य हैं आप लोगों को लिखना है, और उसके बारे में भी आप लोगों को लिखना है। लिखना है संस्था के मुख्य कार्य निम्नलिखित हैं। पहला है कि मानव आवश्यकताओं की पूर्ति, दूसरा है पद और कार्य यानी कि भूमिका प्रदान करना, तीसरा है अनुरूपता का उत्पन्न करना, और चौथा है व्यक्ति के कार्य को सरल बनाना। तो इसके बारे में भी आप लोगों को डिटेल में लिखना है थोड़ा, एक एक पॉइंट। तो इसमें पहला जो है वो है मानव आवश्यकता की पूर्ति। तो इसमें लिखा है कि स्वयं, ठीक है, संस्थाएं स्वयं से साध्य नहीं, ठीक है, संस्थाएँ स्वयं से साध्य नहीं, मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन मात्र है। ठीक है, और जो अगला है पद और कार्य या फिर भूमिका प्रदान करना। इसमें लिखा है संस्थाओं की महत्वपूर्ण विशेषता यह भी होती है कि वो अपने सदस्यों के पदों और कार्यों का निर्धारण करती हैं। याद रखिएगा, पद और कार्य, ठीक है, पदों और कार्यों का निर्धारण करती हैं। नेक्स्ट है अनुरूपता उत्पन्न करना। अनुरूपता उत्पन्न करना का मतलब तात्पर्य ये हुआ कि अनुरूपता का तात्पर्य एक रूपता से है जो बाह्य और आंतरिक दोनों प्रकार की होती हैं। संस्थाएँ सभी व्यक्तियों के सामने समान आदर्श रखती हैं। ओके, और अगला है कि व्यक्ति के कार्य को सरल बनाना समाज, यह है व्यक्ति के कार्य को सरल बनाना। इसमें लिखा है कि समाज सामाजिक संबंधों को, सॉरी, समाज सामाजिक संबंधों की एक जटिल व्यवस्था है। समाज इतना जटिल है कि इसमें व्यक्ति उचित और अनुचित का निर्धारण नहीं कर पाता है। इस जटिल परिस्थिति में संस्थाएँ व्यक्ति का मार्गदर्शन करती हैं। संस्थाओं के द्वारा ही यह निश्चित है कि व्यक्ति को कौन सा कार्य करना है और कौन सा कार्य नहीं करना है। ये है व्यक्ति के कार्य को सरल बनाना। नेक्स्ट इसी में है कि संस्था किसे कहते हैं, स्पष्ट कीजिए, उदाहरण देकर। तो इसके बारे में पढ़ेंगे। संस्था आप लोगों को भी समझ में आ गया है कि संस्था क्या है। इसमें लिखा है आंसर में कि संस्था सामाजिक नियमों तथा कार्य प्रणालियों की उस व्यवस्था का नाम है जो सामाजिक मूल्यों के अनुसार व्यक्तियों को अपने उद्देश्य पूरा करने की अनुमति देती है। ठीक है, शाब्दिक अर्थ की दृष्टि से ये देखा जाए तो संस्था जो है संस्कृत भाषा के दो शब्दों यानी कि सम प्लस आस्था के योग से बना प्रतीत होता है। सम का अर्थ है एक साथ तथा आस्था का अर्थ है बैठना। ठीक है, सम का अर्थ है एक साथ, मतलब कि जुड़ाव आप समझ लें एक साथ, तथा आस्था का अर्थ है बैठना। इस प्रकार संस्था का शाब्दिक अर्थ एक साथ बैठना हुआ, अर्थात व्यक्तियों के एक साथ बैठकर कार्य करने से संस्था का बोध होता है। परंतु समाजशास्त्रीय दृष्टि से संस्था का अर्थ इससे विस्तृत है। समाजशास्त्रीय अर्थ में संस्था मानव आवश्यकताओं की पूर्ति का वह शक्तिशाली नियमानुकूल एवं अमूर्त संगठन है जिससे समाज या सरकार की स्वीकृत प्राप्त हो। ओके, स्वीकृत प्राप्त हो। तो ये रहा इसका जो आंसर है वो संस्था का आंसर ये हुआ। संस्था आप लोगों को इसके बारे में बहुत सिंपल सा आंसर है, आप लोग लिख देंगे तो पूरे के पूरे आप लोगों को मार्क्स मिल जाएंगे। इसमें आप लोगों को यही लिखना है। संस्था का पहले आप लोग लिखेंगे कि संस्था सामाजिक नियमों तथा कार्य प्रणाली को उस संस्था का नाम है जो सामान्य मूल्यों के अनुसार व्यक्तियों को अपने उद्देश्य पूरा करने की अनुमति देता है। यानी कि जो भी व्यक्ति हैं वो अपने अनुसार उद्देश्य को पूरा करने की इसका अनुमति देता है। जो संस्था वो दस शब्द से बनकर बनकर ठीक है, मिलकर बना है, जो कि ये शब्द है। जिससे देखा जाए तो संस्था का जो पहला अर्थ है वो संस्कृत भाषा के दो शब्द से बना है, संस्कृत भाषा से है, जो संस्था है वो संस्कृत भाषा से बना है। इसमें सम प्लस आस्था, सम का अर्थ हुआ एक साथ आस्था का अर्थ हुआ बैठना, मतलब कि दोनों का अर्थ जो प्रतीत होता है वो होता है एक साथ, यानी कि आस्था, ठीक है, आस्था का अर्थ है बैठना, यानी इस प्रकार संस्था का शाब्दिक अर्थ होता है एक साथ बैठकर कार्य करना, ठीक है, और इसी को संस्था कहा जाता है, ऐसे भी आप लोग लिख सकते हैं। तो कुल मिला के मैं अपनी भाषा में इसको बताने का प्रयास किया हूँ। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अभी भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो बेशक कमेंट करके पूछे। नेक्स्ट वीडियो कौन से मॉडल क्वेश्चन के पेपर हो, होनी चाहिए, कौन से पेपर की होनी चाहिए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।